नमस्कार investors, welcome to KAMAI INVESTOR की चैनल। तो आज हम बात करेंगे GTL Infrastructure Limited, जिसने फिलहाल ही में चार परसेंट की एक बहुत ही डाउनग्रेड मूवमेंट बनाई है। ये मैं आपको इस वीडियो पर एक बहुत ही सटीक से जवाब दूंगा जो आपके लिए जानने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। फिलहाल में जो बायर्स थे उनको लॉस काफ़ी ज़्यादा हो गया है, जिन्होंने दो पॉइंट पैंतीस पर बाय किया होगा या दो पॉइंट चालीस पर या दो पॉइंट बीस पर। इसको बाइंग अपॉर्चुनिटी फिलहाल बनती है या नहीं बनती है, या ये और नीचे जाएगा, या इसको भी सेल करना चाहिए या इस पर होल्ड करना चाहिए, मैं लास्ट तक आपका सारा डाउट क्लियर कर दूंगा और आपको एक डिसीजन मेकिंग बनाकर ही छोड़ूंगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि मुझे क्या करना है हाल ही में। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe to this channel because I upload so many videos on so many stocks, definitely penny stocks and all the other trending stock which have recently, um, latest, latest news are spreading. So I also updated you with the news. So be with me and please subscribe to this channel, like and subscribe please, so you can update with my videos. So now I start the video. अगर बात करें इसके हम मार्केट कैप की, तो फिलहाल इसकी मार्केट कैप है two thousand five hundred twenty four crore. Enterprise value आप देख सकते हैं कि six thousand four hundred thirty crore से लग रहा होगा कि वाओ एंटरप्राइज वैल्यू तो कितनी अच्छी है, बट हमको ये भी देखना पड़ेगा कि मा-, इसके पास कैश कितना है और इसकी जो डेप्ट है वो कितना है। ये देखिए आपके सामने आ गया, ये कैश देखिए फोर थर्टी नाइन करोड़ से और डेप्ट देख लीजिए आप four thousand three hundred forty five crore से। काफ़ी ज़्यादा यूट्यूबर्स डायरेक्टली रिकमेंड कर देते हैं कि स्टॉक खरीद लीजिए, आप करोड़पति बन जाएंगे, लखपति बन जाएंगे। मैं भी ऐसा कहता हूँ, हाँ इस स्टॉक में पोटेंशियल है, वो आपको आगे पता चल जाएगा क्या पोटेंशियल है, लेकिन बिना देखे बिना अंदाजे किसी भी चीज़ पर भरोसा ना करें। आप दूसरी चीज़ इसमें देखिए जो बहुत ही ज़्यादा इसका नेगेटिव पॉइंट है वो है इसकी प्रमोटर होल्डिंग। तो अपन डायरेक्टली अगर इसमें घुसते हैं तो इसमें कोई फंडामेंटल्स इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, बट अगर हम इसकी F I I D I S देखते हैं, अगर उनकी होल्डिंग हुई तो हम इसमें एक निवेश कर सकते हैं। ई पी एफ देख सकते हैं, अर्निंग पर शेयर्स में one point zero four rupees minus चल रही है और प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं थर्टी वन परसेंट और सेल्स ग्रोथ भी आपके सामने है। आर ओ सी माइनस में चल रहा है इसका, तो आप समझ सकते हैं कैसा स्टॉक वर्क कर रहा है फिलहाल के टाइम पे। The main thing in the stock is the price right now which is it trading and the price which has before time. It has traded two point thirty five in January seventeen and now it's just two point ten rupees, so it's around twenty five paisas difference, so it's a bit more difference I think. And the trend which is now making this stock is right now the downward trend, and down in, in the downward trend because the market is also going down. तो हम समझ सकते हैं कि जब मार्केट डाउन जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है स्टॉक्स नहीं जाएंगे। एक कोटा मैंने सुना था, कोठारी पेट्रोकेमिकल्स एक स्टॉक है जो कि आज के दिन अप गया है भाई, उसमें मुझे प्रॉपरली ऑपरेटर्स गेम हो सकता है जो भी हो, उसके बारे में अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं आपके लिए, उसमें बताऊंगा कि क्या चल रहा है। उसमें नाइन परसेंट अप जा रहा है एक दिन में, नाइन परसेंट डाउन जा रहा है, तो वो एक अलग केस है। फिलहाल उसको आप देख सकते हैं एक डाउनवर्ड ट्रेंड बन रहा है। तो चलिए तो अब आपको बता दूं मैं कि इसमें एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि हमने देखा था प्रमोटर की होल्डिंग भले ही तीन परसेंट हो, बट इसमें डी आई आई की होल्डिंग फिफ्टी वन परसेंट है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। एंड ये स्टॉक को बनाती है काफ़ी मजबूत यहाँ से, बट डेप्ट काफ़ी ज़्यादा है तो इस वजह से हमें थोड़ा इसमें हिचकिचाहट होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने बहुत ही कम रेवेन्यू दिखाया है पास्ट के तीन ईयर्स में माइनस फिफ्टीन परसेंट का, और आर ओ ई भी देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कम होती जा रही है। प्रमोटिंग की होल्डिंग में आपको बता ही चुका हूँ तीन परसेंट के अराउंड है। ये सारे इसके नेगेटिव पॉइंट्स थे। अब बात करते हैं कि हमें इस स्टॉक को लेना चाहिए या नहीं, या क्या इसमें अपॉर्चुनिटी बनती है हमारे लिए। तो फिलहाल जो इसके बायर्स हैं मेरे हिसाब से आप इसको ले सकते हैं बिल्कुल, और मेरे हिसाब से इसका प्राइस थोड़ा और डाउन जाएगा तब थोड़े और स्टॉक्स उठा लेना।
स्टॉक में पोटेंशियल है काफ़ी अच्छा, प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिल रही है, बट सेल्स माइनस में चल रही है भले, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ी बहुत देखने को मिल रही है। और पेनी स्टॉक्स में थोड़ा सा रिस्क जरूर मिला हुआ होता है, तो वो आपको लेना पड़ेगा इस स्टॉक में भी। बिल्कुल फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी नहीं है और बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं है, ये कह सकते हैं। स्ट्रॉन्ग इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा डेप्ट है और काफ़ी ज़्यादा माइनस में इसका आर ओ ई और ई पी एस भी इतना अच्छा नहीं दे पा रहा है। बट फिलहाल हम ये कह सकते हैं कि हाँ, ये एक पेनी स्टॉक है जो हमको मल्टी बैगर बना सकता है अगर हमारा लक साथ दिया तो। अब बात करते हैं इसमें जो सेलर्स बैठे हुए हैं वो क्या हो जाए। अगर भाई आपको नुकसान हो रहा है सेल करने में तो प्लीज़ अभी मत बेचिए, एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का दिमाग में आइडिया बना लीजिए और थोड़े दिनों बाद बेचना है, क्योंकि जब ये अप आ जाएगा दो से तीन रुपए के बीच में जब ये आएगा तब आप इसको बेच सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग उस टाइम कर लेना। फिलहाल आप इसमें वेट करिए और बायर्स के लिए अपॉर्चुनिटी बनती है, आगे भी बनेगी अपॉर्चुनिटी, तो आप बाय करते रहिए। बट इतना ज़्यादा अमाउंट में भी मत करना, थोड़ा बहुत रुपये लगाइए। पेनी स्टॉक्स में हमेशा कम रुपये लगाया करिए, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा लॉस इनमें डायरेक्ट कंपनियाँ डूबती हैं और ये फिर हमें एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं हमारे मनी और लिक्विडिटी को। So please be this thing in your mind, we take this thing in your mind, so and take your own steps. तो फर्दर एनालाइज करिए अपने आप से और फर्दर एक अपना स्टेप टेकिंग डिसीजन बनाइए, क्या करना है आपको, स्टॉक में निवेश करना है या नहीं। ऐसी मोर एजुकेशनल वीडियोस हमारे चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ डे टू डे, और आप बने रह सकते हैं और भी ज़्यादा अपडेटेड रहने के लिए मेरे चैनल पर। तो please like, subscribe and click on the bell icon just because it send you the video right now when I upload it. So be with me and be this be with the channel. So please like, subscribe and share this video. धन्यवाद, आदाब, शुक्रिया।